Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप सभी अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं Instagram के नए अपडेट के बारे में, जो कि Instagram ने अभी रिसेंटली ही रिलीज़ किया है। एंड I personally believe कि ये किसी भी तरीके के कंटेंट क्रिएटर के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है नया Instagram का फीचर। और मैं खुद बहुत टाइम से ये वेट कर रहा था कि कब Instagram इस फीचर को अवेलेबल करे आ, अपनी वेबसाइट के ऊपर। तो आज हम इस फीचर के बारे में बात करेंगे। So stay tuned and watch the video till the end guys. तो जनरली आपने देखा होगा कि जब कभी भी हमें Instagram के ऊपर कोई भी कंटेंट अपडेट या अपलोड करना होता था तो जनरल एक प्रोसेस थी कि हमें पहले अपने पीसी से अपने फ़ोन के ऊपर वो वीडियो या फोटोग्राफ को लेना पड़ता था और फिर फ़ोन के थ्रू ही हम हम जो है अपने Instagram फीड पे कंटेंट को अपलोड कर पाते थे। बट अब ऐसा नहीं है। Instagram का जो है नया फीचर आया, अब हम इसके थ्रू अब हम डायरेक्टली Instagram की वेबसाइट से अपने Instagram अकाउंट के ऊपर कोई भी कंटेंट अपडेट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, चाहे फिर फोटोग्राफ्स हों या वीडियो हों। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। सो चलते हैं सीधा कंप्यूटर की तरफ। आ, जैसा कि आप देख सकते हैं ये Instagram है। हमें कुछ नहीं करना, सिंपली अपनी अपने अपने पीसी के ऊपर Instagram डॉट कॉम को ओपन करना है और अपने अकाउंट को यहाँ पे ओपन करना है। और यहाँ पे ये जो प्लस का साइन है इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे हमें एक नई विंडो मिलेगी जहाँ से कि हम आ, किसी भी फ़ोटो को या वीडियो को सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी हम अपडेट करना चाहते हैं, जो भी हम अपलोड करना चाहते हैं अपने Instagram फीड के ऊपर। तो बस यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और किसी भी फ़ोटोग्राफ को, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे अपनी कोई फ़ोटोग्राफ अगर मुझे अपडेट करनी हो तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और सिंपली अपनी फ़ोटोग्राफ को सिलेक्ट करूँगा और ये नेक्स्ट का बटन दबाऊंगा। अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल जिस तरीके से हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर फीचर है कि हम यहाँ पे फ़िल्टर यूज़ कर सकते हैं, जो भी हमें फ़िल्टर्स यूज़ करने हैं, या अगर हमें कोई भी एडजस्ट करनी है फ़ोटोग्राफ को, एडजस्टमेंट अगर इसमें करनी है, जैसा कि आप देख सकते हो ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट और ये सारे फीचर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। यहाँ से हम एडिट भी कर सकते हैं अपनी फ़ोटोग्राफ को। उसके बाद हम अगर नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे हम अपने कैप्शंस डाल सकते हैं, जो भी हमें कैप्शंस डालने हैं अपनी फ़ोटोग्राफ के ऊपर, हैशटैग्स यूज़ कर सकते हैं या कुछ भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं जो भी हमें कैप्शन यहाँ पे अपडेट करना हो अपनी अपनी पोस्ट के साथ में। और यहाँ पे हम टैग भी कर सकते हैं लोगों को डायरेक्टली यहीं से। और बस हमको ये करना है, यहाँ पे नेक्स्ट दबाना है और फिर हम डायरेक्टली यहाँ से अपडेट कर सकते हैं अपने कंटेंट को। फाइनली ये जो फीचर है ये अवेलेबल कर दिया Instagram ने और I personally feel कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा ये किसी भी किसी भी क्रिएटर के लिए, क्योंकि अब वो जो टाइम कंज्यूमिंग जो प्रोसेस थी वो थोड़ी सी कम हो गई है। अब हम डायरेक्टली अपने सिस्टम के थ्रू ही कंटेंट को अपलोड कर सकते हैं अपने अपने फीड पे। तो ये था Instagram का नया अपडेट जो कि उन्होंने जस्ट रिसेंटली रिलीज़ किया है। तो आप ज़रूर इसको यूज़ करो and do let me know कि कितना हेल्पफुल आप लोगों के लिए है। मेरे लिए पर्सनली ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है क्योंकि वो जो प्रोसेस थी पूरी अपने फ़ोन में लेने की कोई भी कंटेंट को और फिर वहाँ से अपलोड करने की, वो प्रोसेस बहुत कम हो गई है। अब मैं डायरेक्टली यहाँ से अपने पीसी के थ्रू ही कंटेंट को अपलोड कर सकता हूँ अपनी Instagram फीड के ऊपर। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। I hope आपको हेल्पफुल लगी हो and do share it with others as well. So that's it from this video. Thank you so much guys for watching the video. बहुत छोटा वीडियो था बट uh, कोई नहीं, तो हम अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching and bye bye guys, take care.